कि 6 टू को लेके बात करेंगे क्विक रिविव में सबसे ज़्यादा इशू यह रहता है कि हम यह बोलते कि जल्दी जल्दी बताना रहते है जो भी रहता इसका music इसका bgm भी बहुत बहतर है जो तरी का इवन इनफैक श्रद्दा कपूर का जो character है जिस तरीके से वो face off उसका दिखाया है वो भी बहतर है राजकुमार राओ की जो comic timing है उसके क्या ही कहने है भाई उसने तो और ज्यादा पागल बना के रखा है वे audience को वो एक पागल character है उसके बारे में जितनी भी तारिफ करू कम है बाकी overall अगर performances की बात करूँ सबका बहतरीन है पंकश्टी पाठी वास ग्रेट कुछ cameos भी है कुछ secrets भी है street 3 का भी एक hint मिल जाता है no doubt so overall यह bumper package है मज़ा आ जाता है if you can't compare part 1 with part 2 there is no comparison क्योंकि वो बनी इसलिए वो एक universe बना और उसके बाद यह part 2 आया तो यहाँ पे वो comparison नहीं होगी हाँ हम comparison एक 10 दिन बाद एक video लाएंगे जिसमें थोड़ा spoilers की भी बात होगी 10 नहीं है 15-20 दिन होने दो जरफ फिल्म बहुत तगड़ा चल रही है भाई धीटर में जो experience मिलता है ना भाई वो चिल्लम चिल्लाए भी थोड़ा बहुत जो मज़ा आता है ना भाई वह अलगी है वो सरकटे को देखके जो मतलब इन लोगों की जो हलत होती है वो भी मज़ा आती है देखके यह देखो भाई एक बहुत ही comedy और अच्छी जरनी है यह इनकी comedy जरनी ही बोल दूंगा मैं horror comedy है no doubt बढ़ डराने से जादा भाई हसाने में कामियाव होती है फिल्म और लोगों को और क्या चाहिए हां कुछ चीजे है कुछ जगह पर डराने की कोशिश जरूर करती है लेकिन public पहले ही चिल्ला देती है यार इतनी जादा भीड़ती ना फिल्म में कि वो डर लगता ही नहीं है मैं तो चाहता कुछ अभी बात नहीं कर रहे हैं बट वो जो में रिवियो वो देख ले न वहापे आपको अंदाज आ जाएगा फाय उट फाय देना भी मजाख नहीं है भाई वो सच्छ में वो डिजरू करती है वो मतलब मेरे लिए तो फुल एंटेटिन्मेंट था वीडियो को शेर अगर आपने फिल्म देखिये तो